बिजली कोई ऐसी वस्तु नहीं है जिसे जब चाहें और जैसे चाहें उत्पादित कर लें। इसका भंडारण करना संभव नहीं है। बिजली का उत्पादन एक निश्चित शेड्यूल के अनुसार ही होता है। पावर स्टेशन में बिजली जरूरत के अनुसार ही पैदा की जाती है। हेलो फ्रेंड्स, आपने अक्सर देखा होगा सरकार की सार्वजनिक सूचनाओं पर एक संदेश भी लिखा होता है। यदि कोई अभियान नहीं चल रहा है तो उस पर लिखा होता है बिजली बचाइए, save electricity. सवाल यह है कि जब बिजली को स्टोर नहीं किया जा सकता तो फिर सरकार उसे बचाने के लिए क्यों कहती है? यदि जनता ने सरकार की बात मान ली तो फिर बची हुई बिजली का सरकार क्या करेगी? आइए बिना देर किए हुए इस video में हम जानते हैं।
दोस्तों, कुछ लोग सोचते हैं कि अगर तार में करंट आ रहा है तो उसका उपयोग कर ही लिया जाए।
नहीं करेंगे तो वह अपने आप नष्ट हो जाएगा। जैसे नल में यदि लगातार पानी आ रहा है और आपने उसे उपयोग नहीं किया तो वह नाली में बह जाता है, लेकिन बिजली के मामले में ऐसा नहीं है। दोस्तों, सबसे पहले तो यह समझना होगा कि बिजली कोई ऐसी वस्तु नहीं है जिसे जब चाहें और जैसे चाहें उत्पादित कर लें और उसका उपयोग कर लें और उसकी बचत भी कर लें। बिजली अर्थात विद्युत ऊर्जा का एक रूप है और इसे स्टोर करना अर्थात इसका भंडारण करना संभव नहीं है। जब हम कहते हैं कि हम बिजली बचा रहे हैं तो इसका अर्थ यह होता है कि हम बिजली का उपयोग नहीं कर रहे हैं, या फिर अगर हम इसका उपयोग कर रहे हैं तो बहुत ही कम या फिर ना के बराबर कर रहे हैं। बिजली बचाने का यह अर्थ कतई नहीं है कि उसे स्टोर कर लिया जाए। फिर आपके मन में यह क्वेश्चन आता है कि पावर स्टेशन में बिजली का उत्पादन फिर कैसे होता है और हम इसका उपयोग कैसे करते हैं। दोस्तों, बिजली बनाने की प्रक्रिया अत्यंत जटिल है। यह आपके अनुमान से भी अधिक जटिल है। पावर स्टेशन में बिजली का उत्पादन एक निश्चित शेड्यूल के अनुसार ही होता है और इसे निर्धारण एक दिन के 24 घंटों के औसत डिमांड और एक महीने के 30 दिनों के औसत डिमांड के अनुसार किया जाता है। अगर हम इसको सिंपल भाषा में समझें तो पावर स्टेशन का जो इस्टेब्लिशमेंट होता है वह एक घंटे में कितनी बिजली जनरेट करेगी या फिर एक महीने में टोटल कितनी बिजली जनरेट करेगी, इसके हिसाब से होता है। इसके लिए पावर स्टेशन बनाने के पहले ही आसपास के क्षेत्रों का सर्वे किया जाता है ताकि लोड डिमांड पता चल सके। यानी कि अगर आपकी आसपास में कहीं पर भी पावर प्लांट की इस्टेब्लिशमेंट होना है तो पहले उस एरिया के आसपास में जितने भी स्थान है, यानी कि उस पावर प्लांट से जितने भी गाँव में या फिर जितने क्षेत्रों में बिजली सप्लाई जाती है उसका सर्वे किया जाता है और एक कैलकुलेशन करके यह निकाला जाता है कि इतने क्षेत्रों में मैक्सिमम कितनी बिजली की खपत होती है और उसी हिसाब से पावर प्लांट की इस्टेब्लिशमेंट किया जाता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि एक थर्मल पावर स्टेशन है। इस स्टेशन के लिए हवा, पानी और कोयला आधारभूत ज़रूरतें हैं। अगर पावर स्टेशन पर लोड की डिमांड ज़्यादा होती है तो हमें इन मटेरियल्स की सप्लाई भी बढ़ानी पड़ती है। जैसे कि शाम छः बजे से लेकर रात के दस या बारह बजे तक लोड की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जितने भी लोग अपने घरों में रहते हैं वो पूरे दिन भर तो ड्यूटी करते हैं, लेकिन वह शाम को सभी लोग घर पर इकट्ठा हो जाते हैं और इकट्ठा होने के कारण सभी लोग कुछ ना कुछ इलेक्ट्रिसिटी इक्विपमेंट का उपयोग करते हैं। इससे विद्युत की खपत बहुत ही बढ़ जाती है, जिससे पावर प्लांट पर भी लोड बढ़ने लगता है। तो इसकी डिमांड को पूरा करने के लिए पावर प्लांट में और ज़्यादा विद्युत की आपूर्ति करने लगते हैं, जिसके लिए विद्युत बनाने के लिए मटेरियल्स की सप्लाई भी बढ़ानी पड़ती है। तब हमें उस पावर प्लांट में लगने वाले ईंधन, अगर वह थर्मल पावर प्लांट है तो कोयले की मात्रा को और अधिक बढ़ानी पड़ती है। इससे अधिक स्टीम पैदा होता है, जिससे टरबाइन को अधिक ऊर्जा मिलती है और हम अधिक पावर जनरेट कर पाते हैं, जिससे कि जो डिमांड है उसकी सप्लाई की जा सके। इसी तरह 12 बजे के बाद जब अधिकतर लोग सोने चले जाते हैं तो लोड की डिमांड बहुत ही कम हो जाती है। अतः हम कोयले की आपूर्ति को घटा देते हैं, जिससे कि जितना डिमांड है उतना ही हम सप्लाई दें। अब तक आप समझ गए होंगे कि पावर स्टेशन में बिजली ज़रूरत के अनुसार ही पैदा की जाती है। अगर हमें 80 मेगावाट बिजली की आवश्यकता है तो हम करीब 100 मेगावाट तक बिजली पैदा करते हैं। कुछ बिजली एक्स्ट्रा इसलिए होती है क्योंकि बिजली को भेजने में स्वयं ऊष्मीय ऊर्जा और अन्य ऊर्जा के रूप में बिजली की हानि भी हो जाती है। हम कभी भी डिमांड से ज़्यादा बिजली का उत्पादन नहीं करते। अगर डिमांड से ज़्यादा बिजली का उत्पादन होता है तो वह बिजली हम उपयोग तो नहीं कर पाते, इसलिए वह ऊष्मा के रूप में बदलकर सिर्फ बर्बाद होती है और जो मशीनों और तारों को गर्म करती है।
दोस्तों, आप सभी लोगों के मन में अब ये क्वेश्चन ये ज़रूर उठेगा कि मान लीजिए हमारे यहाँ कोई छः मेगावाट का एक पावर प्लांट लगा है और हमारे यहाँ जो बिजली आ रही है, हमारे क्षेत्र की जो बिजली है वह किसी कारणवश, चाहे वह पानी बरसने की वजह से या फिर किसी टेक्निकल फॉल्ट की वजह से कट जाए, तो जो हमारे यहाँ की बिजली आ रही है वह बिजली फिर कहाँ जाएगी, यानी कि उतनी बिजली का क्या होगा? क्या हम उसे स्टोर कहीं पर करते हैं या फिर उसका क्या होता है? क्या पावर प्लांट में कोई ऐसी डिवाइस होती है जो उस बची हुई बिजली को स्टोर करता है या फिर वो बिजली नष्ट हो जाती है? तो दोस्तों, इसका बहुत ही सिंपल और आसान जवाब है कि ना तो उसे हम स्टोर करते हैं और ना ही कोई ऐसी डिवाइस आज तक बनी है जो उसे स्टोर कर सके, और ना ही बिजली वह नष्ट होती है।
तो दोस्तों आप सोच रहे होंगे आखिर तब इसका होता क्या है। दोस्तों होता ये है कि जब भी किसी क्षेत्र की बिजली कटती है तो पावर प्लांट में डिवाइसेस लगी होती हैं, बहुत सारे डिवाइसेस लगी होती हैं, बहुत सारे पैनल होते हैं जहां पर ये तुरंत सूचित करता है कि इस क्षेत्र की बिजली कट गई है और वह तुरंत इंडिकेट करने लगती हैं कि हमें केवल इतना ही पावर जनरेट करना है। मान लीजिए वह छः मेगावाट का पावर प्लांट था और आपके यहाँ लाइट कटने के बाद वह तुरंत बता देगा कि यहाँ पर लाइट कटने के बाद केवल और केवल हमें चार मेगावाट की बिजली उत्पन्न करनी है और तुरंत वहाँ पर बैठे ऑपरेटर को यह पता चल जाता है कि इस क्षेत्र की बिजली कट गई है और वह तुरंत ईंधन की सप्लाई को कम कर देता है, जिससे कि सफिशिएंट बिजली का उत्पादन हो, अधिक बिजली का उत्पादन ना हो। और जैसे ही आपके क्षेत्र की बिजली सही हो जाती है और आप पावर प्लांट पे इसकी इंफॉर्मेशन दे देते हैं कि आपकी बिजली सही हो गई है और हमारे यहाँ बिजली आपको देना है, तो पावर प्लांट में फिर से ईंधन की सप्लाई को बढ़ा दिया जाता है और फुल छः मेगावाट की विद्युत को उत्पन्न किया जाता है। तो दोस्तों आपने देखा कि किस प्रकार से पावर प्लांट पर अगर बिजली की आपूर्ति कम करनी है तो वह कम बिजली पैदा करता है और अगर बिजली की आपूर्ति अधिक करनी है तो वह अधिक बिजली की आपूर्ति करने लगता है। यानी कि डिमांड के अनुसार ही पावर स्टेशन बिजली का उत्पादन करते हैं, जिससे कि बिजली क्राइसिस भी ना हो और बिजली का अधिक दुरुपयोग या फिर पावर लॉस भी ना हो। तो दोस्तों अगर आप सभी लोगों को यह वीडियो और वीडियो में उपलब्ध कराए गए कंटेंट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए।
और हो सके तो इस वीडियो को तमाम लोगों के पास शेयर कर दीजिए, जिससे कि उनके पास यह वैल्यूएबल कंटेंट पहुंच सके। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो और इसी प्रकार की वीडियो भी आगे देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।